हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं आपके पार्टनर की current feelings क्या हैं, आपके पार्टनर नो कांटेक्ट में है या आप अपने क्रश के लिए देखना चाहते हैं या फिर आप उनके लिए देखना चाहते हैं जिनसे आपको पता नहीं है कि उनके दिल में क्या चल रहा है क्या नहीं, यानी कि आप अपने क्रश के लिए भी देखना चाहते हैं तो ये रीडिंग देख सकते हैं। यानी कि ये जो रीडिंग है हर किसी के लिए होगी, जो लोग कांटेक्ट में हैं बस उन लोगों के लिए नहीं होगी ये रीडिंग, ठीक है। ठीक, चलिए आज की रीडिंग को हम स्टार्ट करते हैं और ये रीडिंग एक timeless रीडिंग होगी और एक जनरल रीडिंग होगी, ठीक है। तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। हम candle wax reading करेंगे, उसके बाद tarot कार्ड रीडिंग करेंगे, दोनों को मिक्स करके आज हम ये रीडिंग करने वाले हैं। सो आज मैं जो है एनर्जाइज ये जो है कैंडल इसका यूज़ कर रही हूँ और आप सबके लिए मैंने यही कलर चूज़ किया है क्योंकि पिंक कलर लव के लिए माना जाता है और पिंक कलर मुझे वाइब आई कि आप लोगों में से बहुत सारे मेरे व्यूअर्स ऐसे हैं जिनका ये कलर जो है फेवरेट है, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसी कलर से आज हम रीडिंग करेंगे। तो चलिए आज की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले आप अपने पार्टनर को सोचोगे, आप अपने पार्टनर को अपने दिल दिमाग में लाने की कोशिश करोगे, आप उनको अपने मन में लाने की पूरी कोशिश करोगे, फोकस करोगे आप और उनसे यही क्वेश्चन करोगे कि आप क्या सोच रहे हो, आप मुझे बताओ, आप क्या सोच रहे हो, आप मुझे बताओ। और पॉजिटिव वे में आपको ये सोचना है, ठीक है। तब जाके यहाँ पे जो एनर्जीज निकल के आएंगी वो मैं आपको क्लियर वे में बता पाऊँगी, ठीक है। तो चलिए आप अपने पार्टनर के ऊपर फोकस बनाइए, मैं इस कैंडल के ऊपर फोकस बनाती हूँ, ठीक है। तो फोकस बनाने के लिए आप अपने पार्टनर का चेहरा देख सकते हैं, अपने मोबाइल में पिक्चर उनकी देख सकते हैं, ठीक है। या आंखें बंद करेंगे और हम जिनसे प्यार करते हैं उनका चेहरा तो खुद ब खुद सामने आ जाता है। तो यस, आप वैसे भी याद कर सकते हैं अपने पार्टनर को, आप अपने पार्टनर का नाम भी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। फोकस कीजिए, कर लिया फोकस आपने, तो एक बार इस लाइट के ऊपर भी फोकस कर लीजिए। ओके, सो यस, फोकस कर लिया है आपने। अब हम करते हैं यहाँ की एनर्जी से आपके रीडिंग, ठीक है। तो देखते हैं क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर।
आपके पार्टनर को आप बरसात के दिन में काफ़ी पसंद हो और ऐसा लगता है जैसे कि बरसात में कभी आप दोनों भींगे ज़रूर हो या बरसात को लेकर के इस पर्सन ने आपको कोई गाना, कोई सॉन्ग सुनाया है, उसको है ये पर्सन फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, तो आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक सा सॉन्ग सुनते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये भी दिखता है जैसे कि आपके जो पार्टनर हैं यहाँ पे काफ़ी अट्रैक्टिव हो रहे हैं। मुझे जहाँ तक लगता है कि <clears throat> sorry मुझे जहाँ तक लगता है कि आपने कुछ ऐसी चीज़ वियर ज़रूर की है जो कि अधिकतर लोगों को अट्रैक्ट कर रही है आपकी तरफ। ठीक वैसे ही आपके पार्टनर को भी अट्रैक्ट कर रही है वो चीज़। आपके गले की कोई चीज़ हो सकती है या आपके हाथ की वो कोई चीज़ हो सकती है, चाहे वो रिंग हो, ब्रेसलेट हो या फिर आपके गले में पड़ा हुआ पेंडेंट हो या चेन हो, ऐसा कुछ मुझे दिख रहा है। मुझे ऐसा भी फील होता है जैसे कि आप अपने पार्टनर को हर सुबह में जब याद करते हो, जब भी याद करते हो उनको, आपके पार्टनर की नींद खुल जाती है और ये जो पर्सन है उसी समय से आपके बारे में सोचने लग जाते हैं। बहुत छोटी-छोटी सी यादें इनको कनेक्ट होती हैं, बहुत ही छोटी-छोटी सी यादें, ज़्यादा लंबी यादें नहीं, लेकिन छोटी-छोटी ही आपकी बातें जो है ना आपके पार्टनर याद करने लगते हैं। ऐसा फील होता है जैसे कि ये पर्सन उन छोटी-छोटी बातों को याद करके ही मुस्कुरा बैठते हैं और फिर जब दिन ढलता है, जब दिन जैसे जैसे चढ़ता है वैसे वैसे इनकी सोच भी आपके लिए बढ़ती चली जाती है। पहले छोटी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, यानी कि कुछ डिटेल में आपके पार्टनर हर दिन सोचते हैं। कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है आपकी बातें करते हुए आपके बारे में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दिखता है कि आपके पार्टनर अपने दोस्तों से जब भी मिलते हैं, इनके दोस्त भी काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं कि क्या है, कैसा है, क्या चल रहा है या क्यों हो रहा है। ये सारी चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में इनके दोस्तों का एक अहम रोल है।
देखिए, इनके जो दोस्त हैं, यहाँ पे क्लियर है कि इनके जो दोस्त हैं हंसी मजाक आपके नाम से इनको छेड़ते भी हैं, क्योंकि इनके जो भी दोस्त हैं ना, जब जब भी ये पर्सन बात करते हैं इनकी एनर्जी हाई हो जाती है। आपके बारे में जब भी ये पर्सन बात करते हैं इनकी एनर्जी हाई हो जाती है। ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में पॉजिटिव बातें करते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। फ़िलहाल इनकी ज़िंदगी में देखिए, मैं ये देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर काफ़ी बिज़ी चल रहे हैं, अपने आप को कहीं व्यस्त रखने की कोशिश लगातार करते हुए ये पर्सन दिखाई दे रहे हैं, ताकि इनका जो मन है ये आपकी तरफ न भागे। ठीक, मुझे सी लेटर काफ़ी क्लियर दिख रहा है, वाई लेटर काफ़ी क्लियर दिख रहा है और ओ लेटर भी काफ़ी क्लियर दिख रहा है। ये आपके पार्टनर के नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है। मुझे एक यहाँ पे हार्ट शेप भी दिख रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि आप इनके दिल में एकदम से गहराई में बस गए हो और वहाँ से ये जो पर्सन है आपको निकाल नहीं पा रहे हैं। आप दोनों की लव स्टोरी काफ़ी अलग है, दूसरों से तो काफ़ी ज़्यादा अलग है। ये पर्सन ये बातें भी किया कर रहे हैं, मतलब कि कर रहे हैं। किसी ना किसी से ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा एनर्जी में आकर के आपके बारे में बातें कर रहे हैं और जो बातें कर रहे हैं वो रियल कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन डींग रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। भले ही नो कांटेक्ट में है तो क्या हुआ, बट आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं। मुझे यहाँ पे नंबर टू दिखाई दे रहा है, नंबर वन भी दिखाई दे रहा है, तो हो सकता है कि ये आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट नंबर हो। यहाँ मुझे ये फील हो रहा है जैसे कि आप अपने पार्टनर के साथ काफ़ी ज़्यादा खुश होते हो, ये पर्सन को पता है। और मुझे दिखता है कि ये जो पर्सन है जब नाइट के समय में आपके बारे में सोचते हैं तो इनका ख्याल कहीं ना कहीं वहाँ तक पहुँच जाते हैं जहाँ शायद आपको पसंद नहीं है। यानी कि ये जो ख्याल है इनके सेक्सुअल ख्याल भी हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन आपको लेकर के काफ़ी विजुअलाइज करते हैं और कई बार इस पर्सन ने बोला भी है, है ना, ऐसे होगा वैसे होगा, ये करेंगे वो करेंगे, कई बार इस पर्सन ने आपको बोला भी है, बट मुझे लगता है कि आप इंटरेस्ट नहीं लेते हो और आपका यही इंटरेस्ट ना लेना आपके पार्टनर को ये ये समझ में आता है कि हाँ आप जो है लॉयल पर्सन हो।
आपके पार्टनर आपको ज़्यादातर टाइम याद करते हैं नाइट के टाइम पे जब बेड पे होते हैं और इनका मन बहुत बेचैन हो जाता है आपके लिए, इनका मन जो है बहुत बेकाबू हो जाता है आपके लिए। ऐसा लगता है जैसे कि अपने मन को कैसे कंट्रोल करें, ये पर्सन गूगल करने लगते हैं, ये पर्सन यूट्यूब पे देखने लगते हैं कि मन को कैसे कंट्रोल करें, मन को कैसे मोटिवेट रखें, क्योंकि इस पर्सन का मन बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है जब ये पर्सन आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सोचने लगते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा इनको बातें जो है याद आने लगती हैं। मुझे जहाँ तक लगता है कि आप दोनों के बीच में कास्ट इश्यूज़ थे या फैमिली इश्यूज़ थे, इसी के वजह से आपका नो कांटेक्ट हो गया, क्योंकि आप जो है इस रिलेशनशिप में आगे नहीं बढ़ सकते थे। सो yes, ये भी वजह मुझे नज़र आ रही है ख़ास तौर से कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ऐसी फीलिंग्स या ऐसे इमोशंस नज़र आ रहे हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड तरीके से आपके सामने हैं। आपके पार्टनर ये भी फील कर रहे हैं कि मुझे क्या करना चाहिए, एक तो वो उस पार और मैं इस पार, यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है, और एक तो नो कांटेक्ट है जो कि इससे भी बड़ा नो कांटेक्ट सिचुएशन जो है वो इससे भी बड़ा गैप को बता रहा है। ठीक, तो ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा फील कर रहे हैं कि मैं क्या करूं। कई बार ये पर्सन अपना मोबाइल उठा करके आपका नाइट नाइट कह रहे हैं सॉरी आपका नेम टाइप करके, है ना, आपका नेम टाइप करके और आपका नंबर तो निकाल रहे हैं, लेकिन ये पर्सन कॉल नहीं कर रहे हैं। उस नंबर पे इस पर्सन ने आपकी कोई पिक भी लगाई है जिसको ये पर्सन बार-बार देख रहे हैं, क्योंकि वो पिक ही एक लौती पिक इनके पास बची हुई है जिसको इस पर्सन ने संभाल के रखी हुई है। उस पिक को है जो है ये पर्सन डिलीट नहीं करना चाहते हैं, या उस पिक को जो है ये पर्सन बिल्कुल भी अपने से दूर नहीं करना चाहते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपकी जो पिक संभाल सकता है वो आपको कितने अच्छे तरीके से संभाल सकता है, ये पर्सन को जो है ऐसा फील हो रहा है। ये पर्सन चाहे कहीं भी रहें, कहीं ना कहीं किसी ना किसी से आपके बारे में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बातें इसलिए भी छेड़ते हैं क्योंकि इनको लगता है कि शायद इसी बहाने आपके बारे में कुछ पता तो चल जाएगा, कुछ पता चल जाएगा तो ये पर्सन टॉपिक उसी टॉपिक पे आपसे बात तो कर पाएंगे। कहीं ना कहीं जो पर्सन है काफ़ी शर्मिंदगी भी फील कर रहे हैं, चाहे जो वजह रही हो, ये पर्सन को शर्मिंदगी फील हो रही है। चाहे आपका नंबर ब्लॉक कर दिया हो इस पर्सन ने, उस ब्लॉक करने की वजह से शर्मिंदगी फील कर रहे हैं आपके पार्टनर, या कोई और भी वजह हो सकती है।
बट मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन ने आपका नंबर ब्लॉक कर रखा था, ब्लॉक कर रखा है और इसी की वजह से इस पर्सन को शर्मिंदगी फील हो रही है कि अब जो है उसे मैं कॉल करूँगा, मैसेज करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे दो लवर्स मुझे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे एक दूसरे को थामे हुए, एक दूसरे को पकड़े हुए। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो आपको समझ में आएगा, शायद आपको नहीं दिख रहा है लाइट की वजह से, जस्ट अ मिनट। यस, अब जो है शायद आप देखें तो आपको समझ में आएगा। जस्ट अ मिनट मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये दो हेड बने हुए हैं। यहाँ पे ये, ये देखो, यहाँ पे दो हेड है और यहाँ पे एक दूसरे से जुड़ा हुआ जो तार है वो क्लियरली दिखाई दे रहा है। सो यस, यहाँ पे दिख रहा है एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सा कनेक्शन जो कि आप दोनों का कनेक्शन है। एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, ऐसा कनेक्शन जिसे, जिसे हर कोई तो नहीं तोड़ सकता है या हर कोई के बस में तो सब कुछ नहीं होता है। तो आपके पार्टनर फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, इसलिए मैं देख पा रही हूँ कि आप अपने पार्टनर को भी भुला नहीं पाते हो और आपके पार्टनर भी आपको भुला नहीं पाते हैं। बस यही वजह है कि आप दोनों सोलमेट हो और सोलमेट होने के कारण से कोई एक दूसरे को नहीं भुला पाएगा, ना आज ना कल। मुझे ये भी समझ में आ रहा है यहाँ पे कि यस, आपके पार्टनर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को तो समझते हैं कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, आपके लिए क्या है और क्या हो सकती है। अगर ये पर्सन ने आपसे शादी किया है या शादी करने के बारे में सोचा है तो यस, ये पर्सन कैसे साथ निभाएंगे, क्योंकि मुझे दिखता है कि इनके सर पे कोई ना कोई साया ज़रूर आएगा या कोई ना कोई इनको प्रोटेक्ट ज़रूर करेगा कि ये रिलेशनशिप तुम आगे बढ़ाओ। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि एक चीज़ आगे बढ़ रही है तो इनको सपोर्ट मिल रहा है, यानी कि इनको सपोर्ट मिल रहा है तभी ये पर्सन आपके तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं, इस पर्सन को फील हो रहा है। ये पर्सन अपने आप में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब चल रहे हैं और कहीं ना कहीं बहुत डिस्टर्ब चलने के कारण से यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा जो है ये जो पर्सन है तकलीफ़ में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, दर्द में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने आप को मेंटेन कर रहे हैं। आपके पार्टनर न जाने कितने ही चीज़ों के साथ सेक्रीफाइसेस कर चुके हैं ये पर्सन, कितने ही चीज़ों के साथ ये जो पर्सन है अपने डाउट को क्लियर कर चुके हैं और न जाने क्या-क्या करने का जो है आगे होगा। ठीक, ये पर्सन की घबराहट बढ़ रही है कि मैं क्या-क्या करूं, कितनी बातें छुपाऊं, क्या करूं मैं, क्या ऐसा करूं जिससे जो है मैं इन सारे मुसीबतों से अपना पीछा छुड़ा सकूं। सो यस, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक मैन मुझे दिख रहा है जो कि आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। इसके ऊपर बहुत सारी घटाएं हैं या कहें तो बादल छाए हुए हैं, लेकिन फिर भी ये जो पर्सन है आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। आपको दिख रहा है अगर तो आप बताइएगा ज़रूर, कैसे बताएंगे, कमेंट बॉक्स तो ऑफ है। तो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यहाँ पे दो लवर्स ज़रूर दिखाई दे रहे हैं और यहाँ की एनर्जी एकदम से क्लियर दिखाई दे रही है कि दोनों एक दूसरे की बाहों में हैं और दोनों एक दूसरे को फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक हैप्पीली मैरिड लाइफ भी दिखाई दे रही है जो कि एकदम से क्लियर वे में दिखाई दे रही है। एक बच्चा मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे जो कि काफ़ी खुश है अपने मम्मी पापा के साथ। सो यस, मुझे यहाँ पे बहुत ही प्यारी सी एनर्जी दिखाई दे रही है, एक बहुत ही प्यारा सा रिलेशन दिख रहा है जो कि गॉड गिफ्टेड है और जो गॉड ने दिया है उसको संभाल कर रखना हमारा फ़र्ज़ है। हो सकता है कि आपके पार्टनर के पास रैबिट भी होगा, क्योंकि ये पर्सन जो है ना आ, बहुत ज़्यादा मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा ये जो पर्सन है आ, जंतु से, जीव से, जीव से, जंतु से, एनिमल से जो है ना बहुत प्यार करते हैं ये पर्सन। हो सकता है कि इनके पास एक डॉग भी हो। चांसेस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर, काफ़ी ज़्यादा क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपके जो पार्टनर है ना ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सी वाइब फील करते हैं। सो फाइनली ये गिर गया, बुझ गया। सो अब मैं इसको अभी नहीं जलाऊंगी। तो यहाँ पे मुझे फ़िलहाल यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर काफ़ी स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग्स रख रहे हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग से इमोशंस रख रहे हैं और ये जो स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग्स है, स्ट्रॉन्ग से इमोशंस है ना, वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हैं। तो इनके दिल में काफ़ी ज़्यादा क्लियर है और काफ़ी जो है पॉजिटिव पर्सन है आपके। सो मैं तो कहूँगी कि यस, ये जो पर्सन है ना ये आपके साथ चीट करने वाले पर्सन तो मुझे नहीं लगते हैं, बट जो भी है आपका एक्सपीरियंस इस पर्सन के साथ वो आपका एक्सपीरियंस हो सकता है, बट मुझे यहाँ पे फील होता है कि ये पर्सन काफ़ी अच्छे पर्सन है, तभी ये पर्सन इतना डीपली आपके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। आपके पार्टनर का एक्शन हम देख लेते हैं कि आपके पार्टनर का एक्शन क्या होगा, ठीक है, क्योंकि एक्शन देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जो कि डिसीज़न को लेकर के देखना चाहिए, वो कार्ड भी हम निकालेंगे कि इनका डिसीज़न, फाइनल डिसीज़न क्या होगा, ठीक है। तो चलिए कार्ड्स निकालते हैं। गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, Five of cups, ten of pentacles, two of wands, two of swords, two of pentacles, the emperor, four of cups. Okay, so यहाँ पे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर, यहाँ पे द एम्प्रेस की एनर्जी है। सो यस, आपके पार्टनर आपके तरफ अट्रैक्ट तो है, कहें तो अट्रैक्शन काफ़ी हाई लेवल का है, लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर की लाइफ में यहाँ पे कुछ ऐसे सिचुएशंस हो सकते हैं जहाँ पे इनको एक्शन और डिसीज़न लेना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। ठीक है, मैं यहाँ पे यही देख रही हूँ कि आपके पार्टनर को जो है ना काफ़ी ज़्यादा बेचैनी होती हुई दिखाई दे रही है, काफ़ी बेताबी होती हुई दिखाई दे रही है। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को अंदर ही अंदर मन ही मन काफ़ी ज़्यादा एक इनसिक्योर फील हो रहा है। आपके पार्टनर काफ़ी इनसिक्योर फील करते हैं। और मुझे ये भी दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर काफ़ी उदास हैं, काफ़ी परेशान हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर की उदासी, आपके पार्टनर की जो बेचैनी है वो काफ़ी क्लियर वे में है। और मुझे ये भी दिखता है जैसे कि आपके partner two of swords cross road पे खड़े हैं आपके पार्टनर, क्योंकि एक तरफ इनके सपने भी हैं और दूसरी तरफ कुछ और भी बात है, कुछ और बात हो सकता है कि ये पर्सन ऑलरेडी मैरिड हो, जहाँ से ये पर्सन अपने आप को निकाल नहीं पा रहे हों क्योंकि वो उनकी मजबूरी है और वहाँ से ये जो पर्सन है निकाल नहीं पा रहे खुद को। तो यस, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है, हालांकि काफ़ी अफसोस है आपके पार्टनर को, काफ़ी अफसोस है कि आप उनको पहले क्यों नहीं मिले, आप उनको उस समय क्यों नहीं मिले जब इनको ज़रूरत थी ऐसे पार्टनर की जो कि इनको संभाल सके। और अब जो है आप आए हो तो काफ़ी लेट हो गया है, काफ़ी देर हो गया है। और अब जो है आपके पार्टनर आपको मिस कर रहे हैं कि आप इनकी लाइफ में कब आओगे, कब आओगे और इनको थामोगे, इनको बताओगे कि हाँ मैं तुम्हारे लिए ये हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे दिख रहा है फाइव ऑफ कप्स, काफ़ी उदासी, काफ़ी परेशानी, काफ़ी बेचैनी, अपने आप को मेंटेन करना, अपने आप को हील करना, अपने आप को एकदम जो सपने हैं ना उनको देखना, सपनों को दिखाना, यहाँ पे क्लियर दिख रहा है। यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस, आप जो है अपने सपनों में जीना चाहते हो, आपके पार्टनर भी आपके साथ जीना चाहते हैं, लेकिन वो सपने कैसे पूरे होंगे, कैसे पूरे होंगे? अगर कोई स्टैंड नहीं लेगा, कोई डिसीज़न नहीं लेगा तो क्या वो सपने पूरे होंगे? नहीं होंगे ना। आपके पार्टनर को एकदम से एहसास है कि इन्होंने जो किया है गलत किया है, क्योंकि ये जो पर्सन है बहुत मेहनती है, बहुत ज़्यादा अपने रूल के हिसाब से चलने वाले इंसान है, काफ़ी बॉसी नेचर है इनका, अपनी फीलिंग्स अपने इमोशंस हाइड करके रखना, अपने दिल में किसी को जल्दी से घुसने नहीं देना, किसी को जल्दी वो जगह नहीं देना, आपके पार्टनर की क्वालिटी है ये। तो यस, मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर काफ़ी सोच समझ करके आपको जस्टिस देने वाले हैं, क्योंकि एक तरफ तो इनको अफसोस ही रहेगा ज़िंदगी भर कि यार मैंने उसके साथ गलत कर दिया, मैंने उसके साथ ये कर दिया, मैंने उसके साथ वो कर दिया, है ना। तो ये पर्सन को काफ़ी अफसोस होगा। बट मैं ये भी देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर फाइनली आपके लिए वो चीज़ें देखने लगेंगे, वो चीज़ें रियलाइज़ करने लगेंगे जो कि कभी रियलाइज़ ही नहीं किया इस पर्सन ने। सो यस, मैं कह सकती हूँ कि आपके पार्टनर काफ़ी कुछ चीज़ों को जो है ना देखकर, सोचकर, समझकर है ना चलने वाले हैं, ठीक है। सो मैं कह सकती हूँ कि आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होने की वजह से है ना आपके पार्टनर आपके तरफ आते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि बस आपके हाँ का इंतज़ार है, आपका हाँ हो जाए, आपके पार्टनर का हाँ हो जाए, बस आपके पार्टनर को बस यही चाहिए कि आप बस राज़ी हो जाए, दुनिया चाहे भाड़ में, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जब आप राज़ी हो तो फिर क्या करना है, ठीक है। तो आपके राज़ी होने का जो है ये पर्सन वेट भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये जो वेटिंग एनर्जी है ना काफ़ी हाई एनर्जी है। सो काफ़ी टाइम से वेट चल रहा है आपका, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे कि अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा टू मंथ्स, ठीक है। टू मंथ्स अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा अपने पार्टनर के एक्शन का, डिसीज़न का, ठीक है। सो आप इंतज़ार करो, आपको रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा, ठीक। सो ये है ओवरऑल रीडिंग, आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करके जाना वीडियो को और शेयर ज़रूर करके जाना, ठीक है। और सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि कोई मेहनत कर रहा है तो उसके मेहनत का फल दो, वरना आपको कभी भी जो है ना ईश्वर वो मेहनत का फल नहीं देगा। जिस तरीके से किसी की मेहनत का फल आप नहीं देते हो ना, उस तरीके से नहीं देगा आपको भी ईश्वर, ठीक है। तो ये कहावत है, मैं कह रही हूँ, मैं श्राप नहीं दे रही हूँ, सो वैसा कोई इंटेंशन नहीं है मेरा। बाकी आप लोग खुश रहें, आपकी मर्ज़ी है। सो आज मैं बात करने वाली हूँ इस रिंग के बारे में। आप लोग देख रहे हैं ये जो रिंग है ये रक्षा कवच रिंग है। इस इस रिंग के बारे में मैंने आपको बहुत पहले भी बताया था। इस रिंग को मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। ये है रिंग, ये जो है हमारी रिंग है जो कि काफ़ी खूबसूरत है और इसमें की रिंग मैंने भी वेयर की हुई है, जो कि आप लोग मेरे हाथ में हमेशा देखते हैं। लेकिन मेरे स्टोन का कलर अलग है और ये स्टोन का कलर अलग है, तो जो जिसको सूट करता है स्टोन वो स्टोन हम लगा के देते हैं, ठीक है। इसके बेनिफिट्स क्या हैं?
इसके बेनिफिट्स आपको बताती हूँ मैं। सबसे पहले आप अगर धन की प्रॉब्लम से परेशान हैं, यानी कि मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम से परेशान हैं, ठीक है, तो मनी से रिलेटेड अगर परेशानी है आपको तो ये जो है बनाया गया है, ठीक है। ये जो रिंग है उसके लिए भी आप बनवा सकते हैं, मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए भी बनवा सकते हैं, ठीक है। स्टोन चेंज हो सकता है, स्टोन कोई मैटर नहीं करता है, क्योंकि इसके नीचे सब कुछ सिद्धियाँ करके जो है ना डाली गई हैं। ये स्पेशली उन लोगों के लिए बनाया जाता है जो लोग इसको ऑर्डर करते हैं और ऑर्डर के 10 से 12 दिन बाद ये आपको रिंग मिलती है, ठीक है, क्योंकि इस रिंग को बनाने में ही 10 से 12 दिन लग जाते हैं, ठीक। सो ये रिंग जो है मनी के लिए है, हैप्पीनेस के लिए है। कोई इंसान बहुत दुखी रहता है, उसको लगता है कि मेरे ज़िंदगी में तो दुख ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं, मेरे मेरा हस्बैंड छोड़ गया मुझे, मेरी वाइफ छोड़ गई मुझे, मेरे बच्चे कैसे रहेंगे। स्ट्रेसफुल लाइफ रहती है, तरह तरह के प्रॉब्लम लेते रहते हैं हम लोग, है ना, तरह तरह के प्रॉब्लम लेते हैं। हमारे हमारी माँ, हमारे आ, पापा, है ना, पापा जी होते हैं तो वो लोग भी क्या होता है, टेंशन लेते हैं, उनको भी कोई ना कोई बीमारी हो जाती है, ठीक है, जैसे कि डायबिटीज़। आजकल तो हर किसी को जो है ना, जिस तरीके से बुढ़ापे आ रहे हैं, है ना, उसी तरीके से डायबिटीज़ भी उनके सर पे आ रहा है। सो यस, उनके लिए जो है ये आप ले सकते हैं। अगर आपके मदर फादर को भी अगर आप ये रिंग पहनना चाहना चाहते हैं तो आप उनके लिए भी ले सकते हैं, साथ ही साथ आप अपने लिए भी ले सकते हैं। साथ ही साथ ये जो है स्ट्रेस को ख़त्म करेगा, आपके लिए मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो भी करेगा। साथ ही साथ अगर आपको ब्लैक मैजिक किसी ने, आपके ऊपर किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया है तो ब्लैक मैजिक को भी रिमूव करेगा ये रिंग, ठीक है। और ब्लैक मैजिक से आपको प्रोटेक्ट भी करेगा, एवल आई से आपको प्रोटेक्ट करेगा, यानी कि दूसरा कोई आपके ऊपर जो है कभी भी कितना बड़ा से बड़ा तांत्रिक क्यों ना हो, कोई भी हो, इस रिंग को अगर आपने वियर किया है ना, आपको कुछ नहीं होगा, ब्लैक मैजिक तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है। साथ ही साथ ये जो रिंग है ये आपकी लव लाइफ के लिए भी हो सकता है। अगर आप अपने मैरिज को लेकर के परेशान हैं, अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, ठीक है, बाई चांस मान लो कि शादी नहीं हो रही है, आपके डिज़ायर पार्टनर के साथ आपकी शादी नहीं हो रही है, उसके लिए भी रिंग बनवा सकते हो आप कि उससे आपका जो है कनेक्शन बने। हाँ, कनेक्शन धीरे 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 करके बनेगा, एक पर एक करके बनेगा नहीं, ठीक है। साथ ही साथ मैरिज के लिए तो है ही, साथ ही साथ आपकी मैरिड लाइफ भी ख़राब चल रही है उसके लिए भी है। कुल मिलाकर के अगर मैं बात करूँ ना, तो अगर आपको अपनी लाइफ में जो चीज़ें चल रही हैं, जिन जिस वजह से आप परेशान हो, वो वो वजह हमें बताओ, ठीक है। और आप बोलो कि दीदी हमें ये रिंग चाहिए, ठीक है, इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लो या फिर रक्षा कवच रिंग लिख करके भेजना, ठीक है, वो हम जान जाएंगे कि कौन सा रिंग जो है ना आपको चाहिए, पहचान जाएंगे हम कि कौन सा रिंग आप बात कर रहे हो, किस रिंग के बारे में, ठीक है। तो आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से सोच लो कि आपको किस किस चीज़ के लिए रिंग चाहिए। एक रिंग एक रिंग और आपके सारे कामों के लिए होगी, ठीक है। ये जो रिंग है, सॉरी, ये जो रिंग है ये एक रिंग आपके सारे कामों के लिए होगी। ये जो है जेंट्स के लिए रिंग है, लेडीज़ के लिए काफ़ी पतली रिंग होती है, मेरी मोटी है, ठीक है, और मेरी मोटी है और मेरे पे कुछ अलग सा डिज़ाइन बना हुआ है। ये मेरे जो है एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट के अनुसार से बनवाया है मैंने, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो उस तरीके से बनवा सकते हैं और आप चाहें तो इसको डिज़ाइन में भी बनवा सकते हैं, यानी कि जो इसका जो डिज़ाइन है यहाँ से ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो रिंग है सिल्वर में बनती है, आपकी पूरी तरीके से सिल्वर की कोटिंग है और ये जो रिंग है काफ़ी इफेक्टिव होती है। आप जिस दिन से पहनेंगे इसको उसी दिन से ये असर करना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप दोनों का रिलेशन भी ख़राब चल रहा है ना तो उसके लिए भी आप ये रिंग ले सकते हैं, ठीक है। तो आपको अगर रिंग चाहिए तो आप ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, ठीक। तो रिंग की बुकिंग कंफर्म करवाने के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग या कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं, कुंडली रीडिंग ऐसी रीडिंग होती है जिसमें 73 पेजेस का जो है आपको एक पीडीएफ फाइल दिया जाता है और उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लिखी होती है आपकी ज़िंदगी की, कि आपकी ज़िंदगी में क्या क्या होगा, आपका ससुराल कैसा होगा, मायका कैसा होगा, आपका घर परिवार, सास ससुर, जेठ देवरानी, हस्बैंड का नेचर, आपका उनका तालमेल, सब चीज़ लिखा रहेगा। आपका करियर, आपकी लाइफ में आप क्या क्या गेन करोगे, सारी की सारी चीज़ें जो है ना उसमें मेंशन रहेंगी। सो यस, अगर आप चाहते हैं ऐसी कुंडली तो आप उस कुंडली के लिए भी जो है बुकिंग करवा सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे, ठीक है। तो मैं यहीं पे करती हूँ सारी इन्फॉर्मेशन को ख़त्म और करते हैं रीडिंग को यहाँ पे ख़त्म। रीडिंग तो ख़त्म कर ही चुके हैं, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी पर्सनल tarot रीडिंग में या कुंडली रीडिंग में तो आज ही आप बुक करें स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे, ठीक है। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना ख्याल रखिए। Bye bye.
हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन रिंग्स के बारे में और ये जो रिंग है इसके बेनिफिट्स मैं आपको बताऊंगी। हर एक रिंग, हर एक कलर का एक अलग बेनिफिट होता है और रत्न शास्त्र में इसका एक अलग ही बेनिफिट है। तो आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहले ये जो आपको जेड रिंग दिख रहा है इसके बारे में। यह है ग्रीन जेड रिंग। दोस्तों, रत्न शास्त्र के अनुसार हर रत्न का संबंध किसी न किसी ग्रह से तो होता ही है। रत्न धारण करने से ग्रहों का शुभ अशुभ प्रभाव हमें देखने को मिलता है। अगर हम रत्न धारण करते हैं तो ग्रहों के जो अशुभ प्रभाव हैं उनसे हम कम करते हैं। रत्न से हम ग्रहों के प्रभाव को कम कर सकते हैं। साथ ही रत्न पहनकर कमजोर ग्रह को मजबूत किया जाता है। यहाँ हम बात करने जा रहे हैं जेड स्टोन के बारे में। रत्न शास्त्र के अनुसार से जेड स्टोन एक तरह का ड्रीम स्टोन माना जाता है। ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होता है देखने में, साथ ही साथ इसके बेनिफिट्स भी आपको बहुत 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 ज्यादा देखने को मिलते हैं। इस रत्न को पहनने से हमारे सपने सकारात्मक रूप में बदलने की क्षमता रखते हैं। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, क्या-क्या और बेनिफिट्स हैं। चलिए मैं आपको इस रिंग को बहुत ही नजदीक से दिखाती हूँ। सो, ये आप लोग देख सकते हैं, ये बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा रिंग जो कि एडजस्टेबल है। आप लोग देख सकते हैं इसको। मैं आपको नजदीक से इसको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बेहद ही प्यारा खूबसूरत सा ग्रीन कलर है। सो, इस रिंग की प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। तो ये जो रिंग है इसकी सबसे पहले क्या प्रॉपर्टीज है। अगर आपका जो है मर्क्यूरी प्लेनेट आपकी कुंडली में आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे रहा है तो उसको आप सही करने के लिए इसको वियर कर सकते हैं। साथ ही साथ ये आपके हार्ट चक्रा को हील करता है, जिससे हमारी लाइफ में चल रही प्रॉब्लम्स खत्म होती हैं बहुत हद तक। हार्ट चक्रा हील होता है तब जाके हमारी लव लाइफ में हमें सक्सेस मिलती है। तो ये जो ग्रीन जेड का रिंग है ये आपके हार्ट चक्रा को हील करता है, साथ ही साथ ये आपकी लाइफ में गुड लक को लेकर के आता है। ये आपके लाइफ में, आपके करियर में स्टेबिलिटी लेकर के आता है। साथ ही साथ ये मस्कुलिन एनर्जी या फेमिनाइन एनर्जी को भी बैलेंस करता है।
ये आपकी जिंदगी में हार्मनी को लेके आता है, साथ ही साथ आपका माइंड काफी पीसफुल कर देता है। ये जो रिंग है बहुत ही प्रैक्टिकल, अगर आप प्रैक्टिकल होकर के कोई डिसीजन लेना चाहते हैं उसमें भी ये आपकी काफी हेल्प करता है। साथ ही साथ ये जो है आपके लाइफ में ऐसे व्यक्ति को अट्रैक्ट करता है जो कि काफी सच्चा हो। आज के टाइम में एक सच्चे इंसान से मिलना काफी मुश्किल होता है, लेकिन ये जो रिंग है आपकी लाइफ में ऐसे ऐसे लोगों को अट्रैक्ट करके लेके आता है जो कि आपके साथ ऑनेस्ट भी रहते हैं और आपका साथ भी देते हैं। ये जो है रिंग है आपकी लव लाइफ में भी काफी अच्छा कारगर सिद्ध होता है, यानी कि आपकी लव लाइफ में आ रही प्रॉब्लम्स को भी ये सॉल्व करता है। आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप इसको बाई करते हैं, इस रिंग के बेनिफिट्स आप एकदम आराम से ले सकते हैं। इसको वियर कैसे करते हैं हम आपको बताएंगे, किस दिन वियर करना है, कैसे वियर करना है, ये सारी चीजें हम बताएंगे, क्योंकि ये रिंग एनर्जाइज करके हम देते हैं आपको। तो अगर आप लेना चाहते हैं इस रिंग को तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके इसकी बुकिंग कंफर्म करवा सकते हैं। चलिए अब हम बात करेंगे दूसरे रिंग के बारे में। सो, दूसरा रिंग है हमारे पास रोज क्वार्ट्ज का रिंग। रोज क्वार्ट्ज का रिंग आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा baby pink colour, baby pink बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा कलर है और इसके डिजाइन्स कुछ इस प्रकार हैं। अलग अलग डिजाइन्स आपको मिल सकते हैं। जैसा डिजाइन आप लोग लेना चाहें, बड़ा छोटा कोई भी डिजाइन तो आप लोग ले सकते हैं। देखिए ये है आपका रोज क्वार्ट्ज का रिंग। रोज क्वार्ट्ज तो अपने आप में ही फेमस है, आपको पता है कि रोज क्वार्ट्ज हम किस लिए यूज करते हैं। रोज क्वार्ट्ज हम इसलिए यूज करते हैं ताकि हमारी लाइफ में, लव लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो आराम से खत्म हो जाए। रोज क्वार्ट्ज से आप किसी को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। ये रोज क्वार्ट्ज आपकी लाइफ में इतना ज्यादा अच्छा होता है। अगर आप किसी के साथ अपना रिलेशन अच्छा करना चाहते हैं तो रोज क्वार्ट्ज का रिंग, रोज क्वार्ट्ज का ब्रेसलेट, रोज क्वार्ट्ज का पेंडेंट या रोज क्वार्ट्ज का क्रिस्टल ट्री या फिर रोज क्वार्ट्ज का पिरामिड यूज कर सकते हैं। रोज क्वार्ट्ज आपकी जिंदगी में उन सारी चीज की कमियों को पूरा करेगा जो कि आपको लगता है कि आपको कोई तो प्यार ही नहीं करता है, आपके जीवन में कोई आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं करता है, आपको किसी से भी प्यार नहीं है, या आपको लगता है कि मुझे सिर्फ झूठे व्यक्ति मिलते हैं अपनी लाइफ में जो मुझे चीट करके चले जाते हैं। तो आप, आप ये रोज क्वार्ट्ज का रिंग लेंगे जिससे आपकी तरफ तो वो इंसान आएगा ही जिसको आप पसंद करते हैं, साथ ही साथ जिससे आप अपना रिलेशन सही करना चाहते हैं, जैसे कि ऑफिस में अपने बॉस के साथ रिलेशन का सिर्फ सही करना चाहते हैं, चाहे आप किसी और के साथ अपना रिलेशनशिप सही करना चाहते हैं तो ये रोज क्वार्ट्ज का रिंग आपकी काफ़ी हेल्प कर सकता है। ये रोज क्वार्ट्ज का रिंग, रोज क्वार्ट्ज का ब्रेसलेट, रोज क्वार्ट्ज का ट्री या रोज क्वार्ट्ज का पिरामिड हो, कुछ भी आप जो है अगर अपने पास रखते हैं, ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आपको देता है। रोज क्वार्ट्ज अपने आप में एक बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा ब्रेसलेट होता है, जिससे आपकी खूबसूरती भी बढ़ती है और आपके हाथों की भी खूबसूरती बढ़ती है। आपकी खूबसूरती यानी कि ये जो क्रिस्टल है, ये जो रोज क्वार्ट्ज का ब्रेसलेट है या ट्री है या फिर ये रिंग ही है, तो क्या हुआ, ये जो रिंग है आपकी खूबसूरती में चार चांद लगाता है, यानी कि आपको एक खूबसूरत सा ग्लोइंग फेस देता है। अगर आपके स्किन पे भी कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि आपके स्किन पे दाने निकलते हैं या फिर आपकी स्किन बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं है, ठीक है, तो अगर आप अपनी स्किन के लिए भी लेना चाहते हैं तो इसको ले सकते हैं। सेल्फ लव के लिए काफ़ी अच्छा है। आप अपने आप के ऊपर ऐसा आपको लगता है कि आप अपने आप से खुद से प्यार नहीं करते हैं, तो यस, आपके अंदर सेल्फ लव की कमी है। साथ ही साथ ये जो है आपके हार्ट चक्रा को भी हील करता है। लव लाइफ में जितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। लव लाइफ के साथ साथ आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन भी है, यानी कि आपका पार्टनर किसी और के साथ इंगेज हो गया है या आपको छोड़ के चला गया है, तो आप ये रोज क्वार्ट्ज का रिंग वियर कर सकते हैं, जिससे वो प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व होगी। ठीक है, इसको भी हम एनर्जाइज करके देते हैं, आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स लेते हैं, उसके अनुसार से हम एनर्जाइज करते हैं और उसके बाद से आपको ये रिंग हम प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ से बुकिंग को कंफर्म कीजिए। प्राइस बहुत ही कम है, सो ज़रूर बुकिंग कीजिए। चलिए अब हम दूसरे रिंग के बारे में बात करते हैं। सो ये डिजाइन्स अवेलेबल हैं, आपको जो डिजाइन चाहिए आपको मिल जाएगा।